Hello students, welcome once again. Students, आज की वीडियो में हम समरी पढ़ने जा रहे हैं चैप्टर Silk Road की। तो Silk Road जो चैप्टर है वो रिलेटेड है मानसरोवर कैलाश पर्वत की यात्रा से, और ऑथर इसमें किस तरह से अपनी यात्रा को स्टार्ट कर रहे हैं ये हम इस समरी में पढ़ेंगे। Summary of the lesson Silk Road. The author wanted to go to Mount Kailash to complete the Kora. He hired, H I R E D, hired, किराए पर लेना, जैसे किसी व्यक्ति को हायर कर लेना, तो यहाँ पर उस व्यक्ति का नाम है तसेन, इसे तसेन कहा गया है। He hired Tasen to drive him up to Mount Kailash. Author ने तसेन नाम के व्यक्ति को अपने साथ लिया ड्राइविंग के लिए, जो उसे माउंट कैलाश पर ले जाएगा। When they started the journey, they took a shortcut to south west. जब उन्होंने अपनी जर्नी स्टार्ट की तो उन्होंने एक शॉर्टकट लिया कैलाश पर्वत पर पहुंचने का, जो कि साउथ वेस्ट दिशा की तरफ था। When they reached the hill, जब वे पहाड़ी पर पहुंचे, they passed nomads and saw Tibetan mastiff standing outside the tent as a guard. Nomads होता है बंजारे। तो जब राइटर पहाड़ियों पर चल रहे थे तो उन्हें रास्ते में बंजारे मिले। They passed nomads and saw Tibetan mastiff. उन्होंने देखा तिब्बतन मैस्टिफ को। तिब्बतन मैस्टिफ मतलब एक डिफरेंट टाइप के डॉग्स जो वहाँ के लोग अपने पास रखते हैं अपनी सुरक्षा करने के लिए। तो वो मैस्टिफ, वो जो डॉग्स थे, वो टेंट के बाहर खड़े हुए थे, जैसे कि एक गार्ड खड़ा रहता है। These mastiff ran after his car. These dogs had large jaws. As soon as they entered the valley, the author could feel the pressure in his ears. अब जैसे ही उन्होंने माउंट कैलाश के नज़दीक वाली वैली में एंट्री किया तो ऑथर को फील हुआ कि उसके कानों पर बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा है। They were at 5210 meters above sea level. The author felt his head was hurting. Author को महसूस हुआ कि उनका सर कुछ दुख रहा है। हर्टिंग मतलब उनके सर में दर्द है, बहुत ज़्यादा परेशानी है, और वो सी लेवल से 5210 मीटर की ऊंचाई पर थे।
He took a few sips of water. They were still climbing up the hill and reached 5515 meters above sea level. और वो धीरे धीरे अपने सिर के दर्द को ठीक करने के लिए उन्होंने कुछ घूंट, सिप ऑफ वाटर, कुछ घूंट पानी पिया और वो पहाड़ी पर चढ़ने लगे और पहुँच गए 5515 मीटर की ऊंचाई पर, समुद्र तल से 5515 मीटर की ऊंचाई पर पहुँच गए। बाय द लेट आफ्टरनून, दोपहर में देर, दोपहर में जब काफी दोपहर बीत चुकी थी, by the late afternoon they reached a small town called Hor. तो वो एक छोटे से कस्बे में पहुँचे जिसे कहा जाता था Hor, H O R. He found Hor a miserable place. और वहाँ उन्हें होर एक बहुत ही मिजरेबल, दयनीय स्थिति में, बहुत ही बेकार स्थिति में वो जगह मिली। वो जगह बहुत सुंदर, बहुत अच्छे से नहीं रखी गई थी, बहुत ही खराब स्थिति थी। They started their journey again. और फिर उन्होंने होर से अपनी यात्रा दोबारा से स्टार्ट की। At night around 10:30 P M they stopped. और लगभग रात को साढ़े दस बजे वे रुके at a guest house in Darchen. और फिर वो दारचेन में एक गेस्ट हाउस में रुके। पहले होर पर रुके और उसके बाद दारचेन में। That night the author suffered from nose congestion. और उस रात वहाँ उन्हें नोज में, अपनी नाक में बहुत ज़्यादा कंजेशन, ऐसा फील हुआ कि जैसे उनकी नाक ब्लॉक हो रही है, तो वो इस चीज़ से परेशान थे। नेक्स्ट मॉर्निंग, अगली सुबह, ही consulted a Tibetan doctor and got a 5 day course medicines. उन्होंने वहाँ पर अगली सुबह, जब रात को इतना परेशान थे, सो भी नहीं पाए थे, तो अगली सुबह उन्होंने कंसल्ट किया एक तिब्बतन डॉक्टर को, जिन्होंने उन्हें 5 दिन का कोर्स दिया दवाई का। After taking a full day of medicine, पूरे एक दिन की दवाई लेने के बाद, the author was feeling good. Author को बहुत अच्छा महसूस हुआ। When the author was staying at Darchen, और जब ऑथर दारचेन में ठहरे हुए थे, वहाँ अपना इलाज करा रहे थे, he met a person in the cafe. तो कैफे में उनको एक व्यक्ति मिला, हिज नेम वॉज नोरबू, जिसका नाम था Norbu, who was a Tibetan working in Beijing, जो तिब्बत का रहने वाला था लेकिन काम करता था बीजिंग में। बीजिंग चीन में है। Both of them decided to start their journey together. और फिर वहाँ से उन दोनों लोगों ने अपनी यात्रा, अपनी जर्नी टुगेदर, साथ-साथ स्टार्ट करने का डिसाइड किया।
तो यहाँ पर ये हमने बहुत ही शॉर्ट में आपको Silk Road की समरी बताई है स्टूडेंट्स। आई होप आपको ये समरी समझ में आई होगी और आपके किसी भी लॉन्ग क्वेश्चन में प्रॉपरली आपको सेटिस्फाइड आंसर दे देगी। तो इस समरी को ज़रूर याद कर लीजिएगा, आपको ज़्यादा इफर्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी लॉन्ग आंसर के लिए। और प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। Thank you so much for subscribing this channel and for liking this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही।